ऐसा माना जाता है कि श्रीनगर में डलशील के किनारे बसी खुबसूरत और पाक हजरत बलदरगा में हजरत मुहम्मद पैगंबर के केश रखे गए है हजरत बल का मतलब है एक आली शान जगा और ये जगा अपने नाम को सार्थक करती है दलशील के पश्शिम में स्थित सफेद पत्थर में तराशी गई ये सफेद रचना मुगल शैली में बनाई गई है सादिक खान द्वारा 1634 में निर्मित ये जगा 1699 में मोई ए मुकदस अर्थात मुहम्मद पैगंबर के पवित्र केशों का आवाज बनी जब गलत फहमियों के एक दोर के बाद औरंग जेब ने इने ख्वाजा नूर उत्दीन को वापस कर दिया था हाला कि इनकी मृत्य हो गई थी फिर भी इनकी बेटी ये बहमूल स्मृती चिन ने यहाँ पर ले आई और उनके वंशच और परिवार जन आज भी इस स्मृती चिन की देखभाल करते हैं ये तीर्थ स्थल श्रीनगर के शितज में साफ दिखाई देता है क्योंकि ये श्रीनगर की एक मात्र गुम्बत दुमा मस्जिद है यहाँ से जबरवान पहाडों, पीर पंजाल श्रिंकला और डल जील के द्रिशिद दिखते हैं इस खुबसूरत सफेद तीर स्थान को दर्गा शरीफ, असार शरीफ या मदीनत उस्थानी भी कहा जाता है यहाँ पर आप सुबा जाए और कोहरे में गिरे इसके जादू को देखिए कबूतर को दाना डालिए और इसकी अलोकिक शक्ति को महसूस कीजिए और रात में श्रीनगर के आसमान में इसकी हबरी खुबसूरती को देखना ना भूले